Hello everyone, welcome back to another video. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे अपने अपने घरों में। और मैं हूं राहुल कटोच। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं golgappe की रेसिपी। golgappe तो वैसे भी सभी को पसंद होते हैं, golgappe देखकर सभी के मुंह में पानी आ जाता है। तो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं कि golgappe आप घर पर किस तरह से बना सकते हो इजीली। घर पर जो भी सामान अवेलेबल है आप उससे जो है इजीली golgappe बना सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं।
golgappe बनाने के लिए मैंने जो है गेहूं का आटा ले लिया है और अब हम इसमें ऐड करेंगे सूजी। तीन से चार चम्मच जो है मैंने सूजी के इसमें डाल दिए हैं। अब जो है हम इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। आटे और जो सूजी है उन्हें जो है हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। इस तरह से मिक्स करने के बाद जो है हम इसमें ऐड करेंगे बेकिंग पाउडर। अगर बेकिंग पाउडर नहीं है तो आप इसमें ईस्ट भी यूज़ कर सकते हो। तो मेरे पास बेकिंग पाउडर था तो मैंने इसमें बेकिंग पाउडर डाल दिया है। अब जो है हमें इस हम इसको भी अच्छी तरह से इसमें ऐड कर देंगे, अच्छी तरह से इसे मिक्स कर देंगे सूजी और आटे के बीच में। मिक्स करने के बाद हम इसे जो है अब गूंथना शुरू करते हैं। तो हम थोड़ा पानी लेंगे, थोड़ा थोड़ा करके पानी ले, एक साथ ज़्यादा पानी ना डालें। तो थोड़ा थोड़ा करके हमें जो इसे गूंदना है और हमें डो तैयार करना है। तो देखिए इस तरह से हमें जो डो है वो हमें जैसे आप चपाती के लिए बनाते हो वैसा बिल्कुल नहीं बनाना है, हमें जो है थोड़ा हार्ड सा बनाना है डो। तो फिर अच्छी तरह से इसे गूंद लीजिए, जैसा आप पूरी के लिए बनाते हो ना उसे थोड़ा हार्ड सा बनाना है हमें डो। तो देखिए हमारा डो जो है रेडी हो चुका है। अब देख सकते हैं आपकी हार्ड सा बन गया है, ये चेक करके देख रहा हूँ। अब जो है इसे हम गीले कपड़े में ढक कर बीस से पच्चीस मिनट के लिए रख देंगे। तो चलिए बीस से पच्चीस मिनट हो गए हैं। अब हम जो है इसे फिर से गूंद लेते हैं। अब हम जो है इसे सरसों के तेल या रिफाइंड ऑयल से गूंदना शुरू करेंगे। पानी का यूज़ बिल्कुल ना करें। अब हम जो है इसमें ऑयल लगाएंगे और ऑयल जो है काढ़ा हुआ होना चाहिए। मतलब ऑयल को जो है पहले आप गैस पर अच्छी तरह से काढ़ ले, उसके बाद ही इसे इस आटे में यूज़ करें। तो मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है तो मैं रिफाइंड ऑयल से इसे इस तरह से गूंद रहा हूँ। अब जो है हम इसकी एक रोटी बना देंगे, बड़ी सी बना देंगे और जो है चारों तरफ से पतली होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि एक तरफ से मोटी एक तरफ से पतली। तो देखिए चारों तरफ से जो है ये पतली है। अब जो है हम इसके जो है golgappe बना देते हैं। तो मैंने सर्कल बनाने के लिए गिलास का यूज़ किया है, आप चाहो तो किसी और चीज़ का यूज़ भी कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से जो है हम थोड़ा ज़ोर से दबाकर जो है इस तरह से हम इसमें सर्कल बना देंगे। और ये देखिए अब हम जो है इन्हें इससे निकाल देंगे, जो एक्स्ट्रा आटा है उसे इससे साइड कर देंगे।
अब जो है मैंने ये सारे जो है एक कपड़े के ऊपर फिर से रख दिए हैं। ये कपड़ा भी हमने गीला करना है। गीले कपड़े में इन्हें फिर से दस से पंद्रह मिनट के लिए रख देना है। तो चलिए दस से पंद्रह मिनट हो गए हैं। अब जो है हम इन्हें तेल में तल लेंगे। तो तेल मैंने गर्म होने के लिए लगा दिया है। तो तेल हमारा गर्म हो गया है। अब जो है हम इन्हें तल लेंगे। तो देखिए पहला गोलगप्पा हमारा फूल चुका है। अब ये दूसरा हमें जो है ना थोड़ा प्रेस भी करना है ताकि ये अच्छे से फूल सके। इस तरह से जो है हमें इन्हें हल्के हल्के से प्रेस करना है ताकि ये अच्छी तरह से फूल जाए। जो फूल गए वो golgappe, जो ना फूले वो पापड़ी। तो देखिए इस तरह हमारे golgappe जो है फूल रहे हैं। दोनों साइड से इन्हें अच्छी तरह से जो है ब्राउन सा होने दीजिएगा। गैस जो है एक ही सिम पे रखे। तो देखिए अब इसमें हम और ऐड कर लेते हैं। इस तरह से इसमें डाल दे और जो है इस तरह से हल्के हल्की तरह से इन्हें प्रेस कर दीजिए जिससे ये अच्छी तरह से फूल जाएंगे। आप भी जो है इसे घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ये मैंने panipuri का पानी बनाने के लिए पुदीना ले लिया है। आप चाहे तो इसमें हरा धनिया भी यूज़ कर सकते हैं। और ये हरी मिर्च, क्योंकि panipuri का पानी खट्टा और तीखा होता है तो मैंने हरी मिर्च भी ले ली है। और इसमें हम अब ऐड करेंगे ज़ीरा। ज़ीरा जो है भुना हुआ होना चाहिए, कच्चा ज़ीरा यूज़ ना करें। अब हम इसमें ऐड करेंगे सॉल्ट और इसमें हम डालेंगे गरम मसाला, थोड़ा सा गरम मसाला। आपके पास जो चीज़ भी अवेलेबल है आप इसमें वो डाल सकते हैं। और ये ब्लैक सॉल्ट, थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट। मेरे पास तो ये सारी चीज़ें अवेलेबल थी तो मैं ये सब कुछ डाल रहा हूँ, बट आपके पास घर में जो कुछ भी अवेलेबल है आप उससे जो है पानी बना सकते हो। और ये चाट मसाला भी हम इसमें थोड़ा सा ऐड कर देंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे जलजीरा मसाला। जलजीरा मसाला जो थोड़ा खट्टा सा टेस्ट आता है उससे। और ये लाल मिर्च, और इसमें हम ऐड कर देंगे पानी।
और हम इसमें खट्टे के लिए डालेंगे नींबू, और मैंने इसमें नींबू के साथ डाल दिया था आमचूर पाउडर। और ये देखिए हमारा जो panipuri का पानी है वो रेडी हो गया है। देखिए टेस्टी सा जो panipuri का पानी है वो बन गया है। तो देखिए हमारे golgappe और panipuri का पानी रेडी हो गया है। देखने में कितने टेस्टी लग रहे हैं। और ये है चने, आप चाहे तो इसमें चने डाल सकते हो, आलू भी डाल सकते हो और प्याज भी, जो आपकी इच्छा हो आप इसमें डाल सकते हो। तो देखिए देखकर जो है मुंह में पानी आ रहा होगा सभी के। आप लोग भी घर में इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ये है पापड़ी, जो नहीं फूले थे वो है पापड़ी। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और जिस किसी ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दे, जिससे आपको मेरी नेक्स्ट आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। Thank you.